हलो दोस्तों नमस्कार आप सब का मेरे चैनल पर स्वागत है आज मैं आप सब के लिए लेकर आए हूं स्वेटन का 400 वाट स्पीकर जो की एक स्पीकर तीन साल पुराना है एक स्पीकर अपकी दुरुगा पूजा में न्यू आया हुआ है तो दोनों में कंपरेजन करते हैं दे दोस्तों आप लोग वीडियो में बने रहें वीडियो लाश्ट तक देखना दोस्तों तो चलिए इस स्पीकर का क्लोज लुक दिखाते हैं दोस्तों उसके बाद फिर और इसके बारे में जानकारी देते हैं तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इस स्पीकर की दूरुग बहुत ही मस्त है, इसके कोन वगयरा देखिए, बहुत ही टाइट जम्पी है, ताकि इसका पंच हार्ड हो, ये दोस्तो बगल में तीन साल पुराना स्पेकर है, इसका भी कोन वगयरा भी टाइट है, बहुत ज्यादा ढहीं हुआ है दोस्तों, इसका कलर भी परदे का एकदम दोस्तों बहुत ही मस्त है, पुराना स्पीकर है, तब भी नई की तरह ही चलता है, आप लोग दोस्तों करीब सरब देख लीजिए, से मम ओइसी कमपणी ने इसको भी वनाया था, चलिए दोस्तों इसके और बारी के से नीचे का हिस्सा देखते हैं तो इसका देख सकते हैं दोस्तों साकित अगेरा बहुत ही मजबूत दिया हुआ है और थोड़ा हम जूम करते हैं इसका इस्पाडर अगेरा दिखाते हैं आप लोगों को आप लोग देख सकते हैं इसका वायर भी सील्ड है ताकि गरम होने पर कटेना दोस्तों स्वेटन पंपनी अपने प्रोड़क्ट पर बहुत ही ध्यान दे रही है कापी दिन से चला रहे हैं कोई दिक्कत नहीं हो रहा है तीन साल हो गया अभी एक भी स्पीकर जला नहीं है और अब प्लस्मीन्दी का इस पीकर बहुत ही जादा अंतर नहीं है तो दोस्तों आपकी दूरगा पुझा से पहले मैंने स्वेटन का ही आठ जी स्पीकर मंगा था इसका पराइस समय चौनशों पढ़ रहा है जो कि मैं गोरकपूर से लिया था और पिछली बारे इस पिकर 3800 रुपे का पड़ा था इलाबाद से मगया था जो कि कुलकाता से होते हुए इलाबाद आया था उसके बाद वहां से मैंने रिसीब किया था तो दोस्तों स्वेटन का इस पिकर काफी अच्छे होते हैं और इसका प्रोड़क्ट भी बहुत ही जवर्दस्त क्वालि अभी जलने आकटने की समस्या नहीं आई है बाकी स्पाइडर अगेरा अभी एक भी बार उख़ा नहीं है परदा भी सेम है तो दोस्तों आज इसका चेकिंग वीडियो तो नहीं बन पाएगा किसी दिन आवर बनाते हैं क्योंकि आवर प्रोग्राम में छोटी-छोटी मसीन रमायड प्रोग्राम में लगे हुए है रमलीला में उसका भी वीडियो कल के डिट में अपलोड कर दूंगा तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आता है चैनल को लाइक करें सस्क्राइब करें धन्यवाद दोस्तों